भीड में मोती मोती के नारे अचानक क्यों लगने लगे क्या पीम मोती अचानक जैसल मेर पहुच गए जी नहीं नारे थे मोती के और सामने थे अश्योक गहलोट यह सब कुछ हुआ जब अश्योक गहलोट चैसल मेर के राम देवरा मंदिर पहुचे जहां भीड मोती मोती के नारे लगा रही थी और अश्योक गहलोट हाथ लाकर अभिवादन कर रहे थे अब मास्क पहने अश्योक गहलोट कर भी क्या सकते थे ना तो वो कुछ कहते दिखे और ना ही उनके चहरे पर मुस्कान है या फिर नाराज की यह दिखी तो नहीं लेकिन अश्योक गहलोट रुके नहीं और हाथ हिला कर तुरंथ गेट से बाहर हो गए बड़ी बात यह थी कि अश्योक गहलोट के सामने लोग मोदी मोदी के नारे लगा रहे थे वैसे नारे एक दो लोग नहीं बलकि पूरी भीड ही लगा रहे थी और वहीं अशोक गहलोत ने हाथ इलाकर लोगों भिवादन किया और मोधी मोधी की गूझ के बाद अशोक गहलोत का वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो क्या है 11 सालों की विश्वास पर टिका दीन दयाल ग्रूप आफ इंस्टिटूशन्स जहां मिलती है बीएड, बीएस्टिसी, बीए और बीएस्टी की कोचिंग और हर समस्या का समाधान जहां डाइरेक्टर दीन दयाल जाखर और चेर प्रसंड डॉक्टर किरन जाखर के सानिध्य में इस्टुडेंट्स की समस्या का मिलता है समधार क्योंकि दीन दयाल है 11 साल का विश्वास जहां होता है हर इस्टुडेंट्स की प्रॉबलम का सेलूशन पारी फतेपुर शेखावाल्टी मोबाइल नमबर 9649173111 प्राइबल सक्रावाल्टी